प्रिय मित्रों, आज मैं एक बहुत ही साधारण सी समस्या, लेकिन जिसको हम में से हर व्यक्ति किसी न किसी तरह से महसूस करता है या उसमें थोड़ा सा उसको कंफ्यूजन भी होता है, उस उम्र के पड़ाव की बात करूँगा। यह कहलाता है Midlife Crisis पीरियड। इसको 40 से लेके 60 साल के पीरियड को, उम्र को अक्सर हम लोग Midlife के नाम से जानते हैं। और यह जीवन का वो पीरियड होता है जब आप अपने युवा अवस्था से निकल आते हैं, जिस युवा अवस्था में आपके हार्मोनल ऑर्केस्ट्रा, आपके जीवन की शक्ति, इमोशंस, प्यार, मोहब्बत, वो बहुत ही सहज रूप से आप उनका आनंद लेते हैं, उनमें रसे बसे रहते हैं। इसी पीरियड में 40 से पहले पहले आप अपना परिवार बसाते हैं, आपके बच्चे पैदा होते हैं, आपके इमोशंस पीक पे काम करते हैं, नए रिश्ते बनते हैं, पुराने रिश्ते सुदृढ़ होती हैं, उनकी रचना चेंज होती है, उनसे व्यवहार परिवर्तित होता है। आप एक नए सर्किल में, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के सही दायरे में आना शुरू होते हैं और अब 40 साल पे आकर के आप उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को, सामाजिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को ज़्यादा महसूस करने लगते हैं बजाय आपके इमोशनल स्टेटस पे। आपको लगता है आपका कुछ बीत गया, कुछ पीछे छूट गया है और आगे वाले आने आगे वाले आने आने वाले दृश्य से भी आपको कंसर्न होता है, आप उसके बारे में सोचते भी हैं, कुछ लोग घबराते भी हैं और कुछ लोग अत्यधिक चिंता में चले जाते हैं कि हम ये जो Midlife है ये कैसे गुजारेंगे।
तो ये जो मानसिक द्वंद्व चलता है व्यक्ति के अपनी परिस्थितियों के कारण, वो चाहे कितना भी किसी भी स्टेटस पे हो, चाहे बहुत बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट हो, बिजनेसमैन हो, या एक बहुत छोटी सी गार्ड की नौकरी करने वाला व्यक्ति हो, उनको इस पीरियड में सबको एक क्राइसिस सी महसूस होती है, क्योंकि आपकी बीतती हुई शक्तियाँ आपको याद दिलाती हैं कि शायद आप कमज़ोर हो रहे हैं, लेकिन उसी वक्त आपका एक्सपीरियंस आपकी सुदृढ़ता को कायम करता है और आप कहते हैं कि मैं मैच्योर हो रहा हूँ। आप सचमुच में उस पीरियड में मैच्योर हो रहे होते हैं। इस तरह की साइकोलॉजिकल परिवर्तन के बारे में हम कभी और सेशन में बात करेंगे, क्योंकि वह भी बहुत एक गंभीर सेशन है और बहुत से परिवर्तन, साइकोलॉजिकल परिवर्तन व्यक्ति में इस पीरियड में आते हैं। आज मैं इस बात की बात करूँगा क्योंकि आप बहुत सी उच्छृंखलता कर चुके होते हैं चालीस साल की उम्र तक। खाने पीने का आप ध्यान नहीं देते कि उत्साह बहुत ज़्यादा होता है, ताकत बहुत ज़्यादा होती है और जिम्मेदारियाँ भी आपको लगती हैं कि निभाने से आपको प्रमोशन मिलने वाले हैं, तो आप काम में भी बहुत ध्यान देते हैं और आप अपने का अपने जीवन का गोल कुछ और ही समझते हैं और जिसके लिए आप अत्यधिक प्रयत्न करते हैं और उस प्रयत्न के कारण आपके शरीर पे बहुत कुछ असर पड़ता है। आपने इस शरीर को चालीस साल तक जितना हो सकता है उतना उसका उपयोग किया होता है। अब उस उपयोग किए गए शरीर पर कुछ ढलान होने लगती है, कुछ वृद्ध होने के या कुछ और तरह के शारीरिक परिवर्तन आने के लक्षण लगते हैं। इसलिए व्यक्ति को शारीरिक रूप से इस पीरियड में अत्यधिक सावधान होने की आवश्यकता होती है। जो आपने शक्ति को कंज्यूम किया है 20 से 40 साल की उम्र में, अब आपको कुछ ध्यान देना होगा। उस उठती हुई जवानी में और ताकत में और साहस में आपने जो सब कुछ किया, वह सब उसका असर अब इस उम्र में दिखने वाला है। इसलिए स्वास्थ्य की दृष्टि से भी यह पीरियड बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। जब आप इस पीरियड में आते हैं तो कुछ लोग पाते हैं उनका वज़न बहुत बढ़ रहा है। जो बढ़ता है सभी का आपके फेस पे परिवर्तन आता है, आपके शरीर की रचना पे परिवर्तन आता है, आपके हर अंग में परिवर्तन आना शुरू होता है, आपकी लुक्स चेंज हो जाती हैं वे सब स्वाभाविक रूप से एक फिजियोलॉजिकल चेंजेस हैं। लेकिन इन चेंजों के साथ, परिवर्तन के साथ में ही जो 40 साल की आपकी वियर एंड टीयर है शारीरिक शारीरिक, उसका भी असर हो सकता है। फिर कुछ आपके अच्छी और बुरी आदतें हो सकती हैं। किसी को शराब पीने की लत हो सकती है, किसी को जो तो आजकल कैनबिस वगैरह की ड्रग्स आती हैं, उनका उनका उपयोग करने का उनको एक्सपीरियंस हो सकता है। और आप अपने खाने का बिल्कुल ध्यान नहीं रखते उस वक्त। आप बहुत बड़े लंबी यात्राओं पे जाते हैं, आप बिज़नेस के कारण बहुत जगह घूमते हैं, आपकी ज़्यादातर लाइफ हवाई जहाज़ और ट्रेन में गुजरने लगती है, गुजरती है और वहाँ पे आप सब तरह के काम करते हैं। आप अपने शरीर के खाने पीने के लिए लापरवाह रहते हैं, क्यों? कि उस वक्त आपका नियत, नियमित शरीर नियम, नियमित जो कार्य है वो नहीं हो पाता। आप दिन का एक कोई निश्चित प्रोग्राम नहीं बना पाते, इसलिए खाने के समय में और दृष्टि से आपके थोड़ी बहुत कसरत करने का या घूमने का या और तरह की जो अच्छी बातें कही जाती हैं, जो शरीर के या व्यायाम करने का या फिर कहीं पे किसी जगह जाकर के एक्सरसाइज करने का, वह सब चीज़ें आप नियम से नहीं कर पाते क्योंकि आपके ऊपर अपने काम का बहुत प्रेशर होता है। उन अनियमितताओं का अब जब आप उतना काम नहीं कर रहे हैं, आपके प्रमोशन होके आप थोड़ी कंफर्टेबल पोजीशन पे भी आ जाते हैं, तो अब उनका असर आने लगता है। इसलिए इस पीरियड में आपको शारीरिक रूप से अत्यधिक सावधान होने की आवश्यकता होती है। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि जिस तरह के एग्जीक्यूटिव चेक्स बहुत वाले, बहुत सारे प्राइवेट हॉस्पिटल्स और लैब्स एडवर्टाइज कर देती हैं, करती हैं, उनको करवा लेना चाहिए। आपको देखना चाहिए कि आपका बायोकेमिकल स्टेटस किस तरह का है, आपके ऑर्गन की स्थिति जिनको आप 40 साल से बिना ध्यान दिए उपयोग करते आ रहे हैं, उनकी परिस्थिति ऐसी है। हो सकता है आपके आदतों के कारण उन पे कुछ असर पड़ा हो, आपके खाने पीने के तरीके के कारण, आपके शराब पीने के कारण या आपकी दूसरी ड्रग्स का कभी उपयोग करने के कारण आपके शरीर के अंगों पर और जो महत्वपूर्ण ऑर्गन हैं, हृदय, लीवर, किडनी, उन सब पे कौन जानता है कि असर नहीं पड़ रहा हो। वैसे भी यह इस उम्र में बड़ी सेंसिटिव एज होती है तो आपको स्वास्थ्य का सबसे अधिक ध्यान रखने की आवश्यकता होती है इस उम्र में। आपने देखा होगा बहुतों को हार्ट अटैक इस एज में, उम्र में हो जाते हैं तो कुछ के लीवर फेलियर्स हो जाते हैं। तो उन सब बातों को अगर आप नियमित रूप से चेक करवाएँ इस उम्र में और आते ही प्रवेश करते ही कम से कम करवाएँ, और अगर किसी भी जैसे बड़े बड़े टेस्ट मैं बता दूं, ब्लड का रूटीन का टेस्ट है आपका, हृदय के संबंधित टेस्ट हैं, लिपिड प्रोफाइल है, लीवर फंक्शन टेस्ट हैं, ग्रीन किडनी फंक्शन टेस्ट हैं, और दूसरे तरह के जो टेस्ट हैं जितने भी, जो एक एग्जीक्यूटिव चेकअप में आ जाते हैं प्राय प्राय सभी, उन सब का करवाने में कोई नुकसान नहीं है। आप इंश्योर्ड हैं तो शायद वैसे ही आपका होता होगा, और अगर आप इंश्योर्ड नहीं हैं तो बहुत से हॉस्पिटल और लैब्स इनको आपको ऑफ़र करती हैं, उनको कराने में कोई नुकसान।